अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल कतर खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर आ रही है, Amir attend seven summit of GECF in Algeria. साथियों, अल्जेर-, अल्जीरिया में सातवां जीईसीएफ की एक मीटिंग रखी गई थी। अब दोस्तों, मीटिंग में जितने भी गल्फ़ कंट्री हैं और भी कुछ कंट्रियां हैं, वो सभी कंट्री इसमें पार्टिसिपेट किए। जैसे कि वीडियो के स्क्रीन पे दोस्तों आप देख सकते हो, बहुत सारे मुल्कों की जो प्राइम मिनिस्टर हैं या जिसे प्रेसिडेंट भी आप कह सकते हैं, वो सभी लोग इसमें शामिल थे और इसमें सभी के बीच में मुलाकात दोस्तों की गई। तो कतर के जो आमिर है, हाइनेस आमिर शेख तमीम बिन अल थानी साहब, वो भी वहाँ पे मौजूद थे। और इस बार साथियों वहाँ पे सातवां समिट, जिसे गैस एक्सपोर्टिंग कंट्री कहा जाता है, यानी दुनिया में जितने भी गैस की एक्सपोर्टिंग कंट्री है सभी इसमें पार्टिसिपेट किए और अल्जीरिया में दोस्तों ये मीटिंग जो है वो रखी गई थी। साथ ही दुनिया के बहुत सारे अलग-अलग मुल्कों के यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर वगैरह पहुँचे थे और इसकी मीटिंग को रखी गई। अगली जो खबर आ रही है, Awqaf to distribute iftar meal to seven lakh people in twenty five location. साथियों, कतर में जैसा कि आप लोग जानते होंगे रमज़ान आने वाला है, ग्यारह मार्च 2024 को पहले रोज़ा रखी जाएगी पूरी गल्फ़ कंट्री में। औकाफ़ के बारे में आप जानते होंगे, बहुत ही बड़ी साथियों ये संस्था है। तो औकाफ़ की तरफ से ऑफिशियली ये अनाउंसमेंट कर दिया गया है कि लगभग सात लाख लोगों को अलग-अलग कतर में अलग-अलग जगहों पे लगभग पच्चीस तरह एरियाओं में वहाँ पे बांटा जाएगा दोस्तों इफ्तार मील्स, यानी इफ्तार की जो भी चीज़ें होती हैं, खाने की जो भी दोस्तों इफ्तार की चीज़ें होती हैं, वो सभी चीज़ें बांटी जाएंगी। तो दोस्तों ये प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया था। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान देख सकते हो डॉक्टर शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन गलीम अल थानी है और डायरेक्टर है general of general administration endowment Islamic affair के हेड हैं। तो उनके तरफ से दोस्तों ये ऑफिशियली अनाउंसमेंट किया गया है। तो भाइयों, जो भी कतर में आप लोग रहते हो, तो यदि आप इन लोकेशनों में यदि रहते हो पच्चीस लोकेशन में, तो आप लोगों को सात लाख लोगों को वहाँ पे इफ्तार जो मील है, यानी इफ्तार जो है आपको दिया जाएगा। अगली जो खबर आ रही है, Qatar Nigeria set sign to multiple field economic bilateral cooperation. साथियों, कतर और नाइजीरिया के बीच में बहुत ही बड़ी दोस्तों एग्रीमेंट साइन की गई है। तो वीडियो के स्क्रीन पे दोस्तों आप देख सकते हो ये सभी चीज़ें इसमें दी हुई है। यदि मैं एक एक करके पूरी पढ़ के बताने लगूँ तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा दोस्तों ये लंबी हो जाएगी। तो साथियों आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसके बारे में पूरा पढ़ सकते हो। तो फेडरल रिपब्लिक ऑफ नाइजीरिया के जो प्रेसिडेंट हैं बोला अहमद टिनुबू, वो कतर वहाँ पे विजिट किए हैं और दोनों मुल्कों के बीच में दोस्तों बहुत सारे एग्रीमेंट वगैरह जो है वो साइन किया गया है। तो साथियों इससे क्या होगा, दोनों के रिश्ते काफ़ी बेहतर होंगे, इकोनॉमिक एक्टिविटी भी अच्छी होंगी, बिलेटरल कॉपरेशन होगा और भी चीज़ों में दोस्तों दोनों को मुल्कों को इससे फ़ायदा होने वाला है। अगली जो खबर आ रही है, prime minister send congratulation to Bulgarian counterpart. साथियों कतर के जो प्राइम मिनिस्टर है, वीडियो के स्क्रीन पे दोस्तों इनकी फ़ोटो आप देख लीजिए। इनका नाम है, इनका नाम है दोस्तों शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान बिन जसीम अल थानी। इनके तरफ से बुलजे-, बुल्गेरियन, बुल्गारिया के प्राइम मिनिस्टर को बधाइयाँ दी गई, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे था नेशनल डे। तो नेशनल डे की वजह से कत-, कतर के तरफ प्राइम मिनिस्टर के तरफ से बुल्गारिया के प्राइम मिनिस्टर को बधाइयाँ जो हैं वो दी गई हैं। तो साथियों, कुछ खबरें थी, अपडेट्स थी जो कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद एंड टेक केयर।